आज जैसे कहला इस परवत के लिए जला है तो कहते हैं भाईया देवों की देव माँ ने भगवान भुले हाथ में दूर से आता हुआ देखा विस्मु भगवान को तो यथा इस्तान पर भुले बाबा खड़े होगे अब विस्मु भगवान कहा रहे हैं अरे महाराज बैठ जाओ इस ये बड़ा दुनिया में कोई पापी नहीं हो सकता इसने जीवन में कभी धरम नहीं किया कभी दान नहीं किया कभी पुन नहीं किया ये तो बहुत बड़ा सिंसार में पापी है तब तक पास में पहुँचे तो बोले बाबा ने जब ये सुना तो बोले नात हासने लगे विश्रु भगवान की बात सुनके विश्रु भगवान बोले महाराज ये बली है ना ये पहरोचन का बेटा है बोले कारण क्या है कहा कि एक बार इसकी नगर में बैस्या आई तो ये बैस्या से मिलने जा रहा था तो तीन चीजें हाथ में लिये था द्रब ठूलर माला इतनी शराव की ये था कि मारव इस पर राष्टा नहीं चली जा रही थी तीनों चीजें जमीन पर गिर पड़ी बोले बाबा वो आपके इस्थान पर गिरी है अभी ये कहता है मैं नरक मैं नहीं जाओंगा मुझे इस पुर्ण का फुल दो ये बहुत बड़ा पापी है बोले बाबा बोले है विश्रु वगवान तुमने तो बड़ी अजीब बात की बोले क्यों माहराज एक बात बताओ जिसके आंगे ब्रह्मा जी हो जिसके आप पीछे विश्रु वगवान हो उसके बीच में चल रहा हो वो बहला दुनिया में पापी कैसे हो सकता है आप कहरें बहुत बड़ा दर्मी है विश्रु वगवान बोले तो फिर माहराज आपी बताओ इस पन्नका क्या फल होगा यह कहता मैं नरग में जाओगा इस पन्नका मुझे फल दो तो भोले बाबा भोले है कि जाओ इसकी तीन चीजे मेरे इस्तान पर गिरी है अब जान में गिरी हो अगर उसकी तीन चीजे मेरे इस्तान पर गिर पड़ी है तो वो मुझे प्राप्त हो गहीं तो विश्रु वगवान बोले प्राप्त हो गहीं अब इस पन्नका फल क्या द इसे तीन गड़ी के लिए शर्ग का राजा बना दो अब बली ने सुना कि तीन गड़ी के लिए शर्ग का राजा बना दिया ये भगवान दोके में पुन हुआ तब मुझे तीन गड़ी के लिए शर्ग का राजा बनाया जा रहा है और अगर कुछ थोड़ो थोड़ो पुन सुरूत ही करते आते तो भगवान हमें आज से पता नहीं क्या से क्या नहीं बना देते तो काए कि या इतनी घड़ी के लिए शर्ग का राजा बना दो अब धरम राज बोले जुप चाप कहने लगे ये बता बली